चैहन दोस्तो, समाधान में एक बार फिर से आपका बहुत-बहुत स्वागत है और आज हम बात करने वाले हैं हेरफॉल्स के बारे में दोस्तो, हेरफॉल एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है लेकिन ही प्रॉब्लम काफी बड़ी हो जाती है क्योंकि हमें इसका इलाज ठीक से नहीं मिलता इसका कारण ये भी है कि हमें पता नहीं कि हमें किस वज़ा से हेरफॉल हो रहा है कई लोगों को कहीं का पानी सूट नहीं करता किसी किसी जगा की हवा सूट नहीं करती और कई सारे कारण हो सकते हैं तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करते हैं कि वो कौन से ऐसे कारण है जिनकी वज़े से हेर फॉल होता है और उसके साथ हमारे बाल सफेध होना शुरू हो जाते हैं और जानते हैं उन सभी चीजों का इलाज तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं अपनी समस्या के समाधान के लिए हमारे यूट्यूब चैनल समाधान को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में जाकर अपनी समस्या लिखे ताकि जल्दी उस समस्या का समाधान आपको मिल सके दोस्तो जादतर केस में ये देखा गया है कि अपने बालो को हम खुद ही खराब कर देते हैं और वो कारण जिसकी वज़े से हम अपने बालो को खराब करते हैं वो है कैमिकल प्रोडक्ट्स का यूज़ करना हम अपने बालों पे कलर करवाते रहते हैं उन कलर की वज़े से हमारे बाल कमजोर हो जाते हैं फिर हम उस पे महंदी करवाते हैं ताकि उनमें थोड़ी सी जान बापस आ जाए लेकिन महंदी करवाते इट समय या तो हमारे बाल golden color के होने शुरू हो जाते हैं या फिर red color के होने शुरू हो जाते हैं तो हम ऐसा क्या करें कि हमारे बाल कमजोर भी ना हो और वो सफेद भी ना हो दोस्तो आपके बाल अगर सफेद हो चुके हैं तो उन सफेद बालों को दुबारा काला करना बहुत ही मुश्किल है अगर आप उन सफेद बालों को काला करना चाते हो तो आपको अपने खाने में कॉपर, जिंक और मैगनीशियम जैसी चीजे बढ़ानी होंगी लेकिन अगर अभी तक आपके बाल सफेद नहीं होए है या फिर सिर्फ सफेद होने की शुरुवात हुई है और आपके बाल कमजोर हो रहे है तो पहले मैं आपको एक होममेड मास्क बताता हूँ जो आप अपने बालों पे लगा सकते हैं और उससे आपको काफी ज़ादा फायदा होगा इस मास्क को बनाने के लिए हमें जिन चीजों की जरूरत है वो है अंडा, धई और कैस्टर ओयल हमें इन तीनों चीजों को मिलाना है और एक मास्क बनाना है इस मास्क को अपने पूरे बालों पे अच्छे से लगाना है, साथ ही साथ अपने स्केल्प पे लगाना है इसको अच्छे से रखना है 20-25 मिनिट तक और उसके बाद इसे किसी भी साफ पानी से धो ले साथ ही साथ आप थोड़ा सास hair oil अपने बालों में लगा लें ताकि उनमें थोड़ी सी नम ही आ जाए ये चीज वो हर इनसान कर सकता है जिसके बाल कमजोर हो रहे हैं लेकिन वो लोग क्या कर रहे हैं जो कि उमर में काफी ही जादा छोटे हैं सतरा, सोला, पंदरा, अठारा या बीस साल के हैं और उनके सफेद बाल आने शुरू हो गए हैं जैसा कि मैंने बताया सफेद बाल या तो जैनिटिक्स की वज़े से आते हैं या फिर आपके खराब खान पान की वज़े से आते हैं तो आप अपने खाने के अंदर आइरन, जिंक, मेगनीशियम और कॉपर की मातरा भरपूर रखें जिससे आपके सफेद बाल होने की प्रॉबलम खतम हो जाएं साथी साथ आप अपने बालों की जडों की सफाई करें और जडों की सफाई करने के लिए जो चीज़े आपको चाहिए वो है अरोमा ओयल और अलोवेरा जल अरोमा ओयल आप किसी भी कंपनी का यूज़ कर सकते हैं आप चाहे तो चेस का ले लीजिए आप चाहे तो ब्लॉसम क्रॉचर्स का ले लीजिए ये दोनों ही काफी अच्छे ब्रेंड है और अगर आपके घर पे अलोवेरा का पौदा लगा हुआ है तो आप वहां से फ्रेश अलोवेरा लीजिए जो की बहुत ही फायदे मंद होता है आप इन दोनों को मिक्स कीजिए और अपने स्केल्प की अच्छे से सफाय कीजिए इसको आपको हफते में तीन दिन करना है दोस्तो होता ये है कि हम कई सारे केमिकल प्रोड़क्ट अपने बालों पे लगाते रहते हैं जिसमें कई तरीके के प्रेजरवेटिव्स होते हैं जिनकी वज़ा से हमारे सर पे जो ओपन पोर्ड़ होते हैं वो कही ना कहीं बंध हो जाते हैं जब हमारे सर की स्केल्प ठीक से सास ही नहीं ले पाती तो उसमें कई सारी तरीके की प्रोड़म्स होनी शुरू हो जाती है जिसमें से सफेद बाल उनी में से एक प्रॉब्लम है तो आप इस चीज को ट्राइ कीजिए हफते में तीन बार आपको इसको दो से तीन महीनों तक लगाता ट्राइ करना है अगर आपका किसी भी तरीके के कोई भी सवाल हो तो आप नीचे description box में अपने सवाल जाल सकते हैं हम जल से जल उन सवालों का जवाब देने की कोशिश करेंगे और अगर आपको किसी specific topic पर कोई वीडियो चाहिए तो वो भी हमें comment section में बता सकते हैं दोस्तों बालों की problem कई अलग अलग कारणों की वज़े से हो सकती है इसलिए आप अगर कुछी समय पहले आपके आसपास की conditions change हुई है और उसकी वज़े से आपके बाल तूटना गिरना जादा शुरू हो गए है तो आप उन चीजों पर ध्यान दीजिए क्योंकि कई बार हम अलग अलग तरीके के नुस्के आजमाते रहते हैं लेकिन उस समस्या का इलाज कहीं और ही होता है तो ये उन लोगों के लिए जो की chemical product काफी जादा इस्तमाल कर रहे हैं अगर आपको ऐसी वीडियो देखना अच्छा लगता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा तो आज के लिए इतना ही जैहिन मेरे दोस्तों